नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त रविंद्र शर्मा और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel Gyan Sagar. दोस्तों, आज हम बात करेंगे बवासीर के बारे में, यानी पाइल्स के बारे में। बवासीर एक बहुत ही पीड़ादायक रोग है और यह खासकर जब और भी ज़्यादा पीड़ादायक हो जाता है जब बवासीर के दौरान ब्लडिंग होने लग जाती है, यानी खूनी बवासीर एक बहुत ही गंभीर समस्या होती है। किंतु ज़्यादातर लोग नहीं जानते हैं कि यदि समय पर इस रोग का इलाज नहीं किया गया तो यह एक बहुत ही जानलेवा समस्या बन जाती है। खासकर ये समस्या पेट साफ न होने के कारण या फिर किसी अन्य कारण के कारण यदि गुदा पर दबाव पड़ता है तो यह समस्या पैदा हो जाती है। दोस्तों, इस समस्या को हम पाइल्स कहते हैं, जैसा कि मैंने अभी बताया। इसके अलावा इस समस्या का यानी इस रोग का एक और भी नाम है जिसे हम बोलते हैं मूल व्याधि। तो दोस्तों, बवासीर यानी पाइल्स के बारे में आज हम आपको बताएंगे। बवासीर और पाइल्स के घरेलू उपाय हम बताएं उससे पहले हम जानते हैं कि बवासीर के मुख्य कारण क्या हैं और बवासीर होने पर हमें लक्षण क्या दिखाई देते हैं और बवासीर कितने प्रकार की होती है यानी पाइल्स के प्रकार क्या हैं, जो कि जानना आपके लिए बहुत ही आवश्यक है। तो दोस्तों, शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। दोस्तों, मुख्य रूप से बवासीर चार प्रकार की होती है, यानी पाइल्स चार प्रकार के होते हैं। पहला होता है अंदरूनी बवासीर, यानी इंटरनल पाइल्स की जो प्रॉब्लम होती है। इसके अंदर क्या होता है कि गुदा जो होता है उसके अंदर की तरफ मस्से बन जाते हैं। हालांकि यह रोग या इस तरह की बवासीर ज़्यादा परेशानी क्रिएट नहीं करती है, यह ज़्यादा गंभीर नहीं होती है। ये मस्से अंदर की तरफ होते हैं और बहुत ही कम समय के लिए ये हमें परेशान करते हैं। दूसरी बवासीर होती है जिसे हम कहते हैं बाहरी बवासीर, यानी एक्सटर्नल टाइप के जो पाइल्स होते हैं। इस तरह के पाइल्स में क्या होता है कि जो मल का जो छेद होता है जिसे हम बोलते हैं गुदा, उसके बाहर की तरफ मस्से होते हैं। तो यह एक गंभीर समस्या हो जाती है यदि इसका इलाज हमने नहीं करवाया समय पर, तो आगे जाके यह बहुत ही गंभीर समस्या बन जाती है। तीसरा टाइप होता है प्रोलेस्ड बवासीर। इस बवासीर के अंदर जो गुदा होता है उसके अंदर की तरफ जो मस्से बन जाते हैं उनमें सूजन आने लग जाती है। इसमें बवासीर एक सूजन ग्रस्त गांठ की तरह या गुदा के बाहर की तरफ निकली हुई होती है। यह बहुत ही गंभीर समस्या होती है। और चौथा टाइप होता है जो कि बहुत ही गंभीर है, यह होता है खूनी बवासीर। इसके अंदर खून के थक्के जम जाते हैं और जब हम फ्रेश होने जाते हैं, पोटी जाने जाते हैं तो खून भी हमारे इसमें साथ में निकलने लगता है।
तो दोस्तों ये चार तरह की बवासीर होती हैं, यानी चार तरह की पाइल्स होती हैं। पहली जो टाइप है पाइल्स की वह ज़्यादा परेशानी नहीं क्रिएट करती है, ज़्यादा खतरनाक नहीं होती है। पर उसके बाद जो हमने आपको टाइप्स बताए हैं उनमें हमें प्रॉब्लम होने लग जाती है। दोस्तों बवासीर को चार श्रेणियों में विभक्त किया गया है, मतलब चार श्रेणियों में बांटा गया है, चार चरण में। तो हम स्टेप बाय स्टेप बताते हैं। पहला चरण होता है जिसे हम आंतरिक बवासीर भी कहते हैं। अंदर की तरफ सूजन आने लग जाती है, यह पहला टाइप होता है। इसमें दर्द नहीं होता है और क्योंकि यह पहला प्रकार है इसलिए यह ज़्यादा परेशानी भी क्रिएट नहीं करता है। दूसरा टाइप है जिसमें हम बता सकते हैं कि सूजन तो आने लग जाता है पर जोड़ लगाने पर उसमें खून भी आने लग जाते हैं और जो मस्से हैं वो बाहर की तरफ निकल जाते हैं। जब हम फ्रेश होने जाते हैं तो ये मस्से बाहर की तरफ आते हैं और जब फ्रेश हो जाते हैं हम तो ये मस्से वापस अंदर की तरफ चले जाते हैं। यह दूसरा टाइप है। तीसरा टाइप है दोस्तों, जब हम फ्रेश होने जाते हैं तो मस्से बाहर की तरफ आ जाते हैं और साथ में खून भी आने लग जाता है। यह तीसरा टाइप है। और हम उंगली से अगर प्रेशर डालते हैं तो ये मस्से वापस अंदर की तरफ चले जाते हैं। और चौथा टाइप है जो सबसे गंभीर टाइप है, इसके अंदर बवासीर होती है। जब हम फ्रेश होने जाते हैं, मल त्याग करते हैं तो बहुत ज़्यादा दर्द होने लगता है, खून आने लगता है और मस्से बाहर की तरफ भी आ जाते हैं और मस्सों का साइज़ भी बढ़ जाता है। तो दोस्तों आज हमने ये चार आपको टाइप बताए हैं और बवासीर के चार आपको प्रकार बताए हैं। दोस्तों अगले वीडियो में हम आपको बताएंगे कि लक्षण क्या हैं, बवासीर के मुख्य लक्षण क्या हैं, कैसे आप पहचान सकते हैं कि आपको बवासीर रोग हो गया है। दोस्तों यदि आज का वीडियो आपको पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करें और जो ज़रूरतमंद लोग हैं जो इस बीमारी से परेशान हैं उन तक ये वीडियो पहुंचाएं, यानी इस वीडियो को शेयर करें। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे कि आपको नए नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सकें। धन्यवाद दोस्तों।